कितना मस लग रहा है नहर में पानी आ चुका है पुजा हो गया प्रलाचा और उपर आजा है मैं भी निकल रहा हूँ पटना के लिए आज है संडे तो अभी एक्जेक्ट पांच बज़र है सुबहा का तो अभी आपको यहां का मॉर्णिंग दिखाता हूँ बहुत ही सांथ है और बहुत ही कुपसूरत है यह कितना मस नजा रहा हो रखाया है नहर में पानी आ चुका है यह अपना घर है में हम लोग इसमें रहत लगते हो यह अम्रूत का पेड़ विनाने का मन कर रहा है नार में मम्मी सुबह सुबह जाड़ू लगा रही है अब चड़ियां का आवाद सुन रहा हो गया अधम सांथ है और यह भी सूरी नहीं हो गया सूरी यहां से उगता है और इधर बसवाड़ी और उसके पीछे करते हैं कितना बज़े तब तक हम देखते हैं एक थोड़ा सा लेते हैं परसादी जैस्री राम का इसी है अनुमान जी हमारे जैस्री राम मंदिर से कुछ ऐसा विव दिखता है पूरे गाउं का अभी तो बर्शाद का मौसमें तो पूरा हरा बरा दिख रहा होगा चारो तरफ उपर आके लाग लो गोड़ चपल खोल दो नीचे उपर आजाओ उपर आके लाग लो यहां पर यहां आजाओ यहां आजाओ और उप इसके परस दो जाएंगे तो मारने लगती है वोई अब तो यहां चल रहा साफ सफाई क्या टोड़ना है तो यह तोड़ दें वला अरे वरा तोड़ दें वला अभी टाइम हो रहा है साढ़े पांच और सुर्वद हो चुका है यहां पर तो गाई टाइम हो चुका है एट निकल रहा हूँ पटना के लिए आप पटना क्यों जा रहा हूँ तो मैं पटना जा रहा हूं एक फ्लैट देखने और कि यहां पर वाइ-फाई का बहुत दिक्कत हो रहा है ने को बैठो जपा दोई रख ले है कि मारे यहां कि अब यह ज़्यादा पॉँच चुका हूं और बहुँ ज़्यादा गर्मी है और फिलाल में फ्लाट ढूंटी रहा हूं अभी मिला नहीं है तलते हैं अभी जूस पीता है फिर फ्लाट ढूंटा है अब सम्मी के जूस से गलास प्लादो कर दो अब अब दो कि अब यह ज़्याद आए यह किचें हो गया नहीं किया रहे ग्राइब कापी अच्छा है यह बात्रूम है ना कि अधिन आप यह एक रोम हो गया कि अधिन कर दो कि एक एक एकुछ जए इंग से टी कि एक एकुछी कि नहां।